हलो फ्रेंट्स वेलकम बैक तो माई चैनल कैसे हो आप सब हो आप सब बहुत अच्छे होंगी तो आज मैं शेयर करूंगी हलवाई स्टाइल डाल मखनी या मखनी डाल की रेसिपी जैसे हम रेस्टूरेंट में खाते हैं बिलकुल वैसा ही स्वाद होता है ये डाल मखनी का घर में ये डाल मखनी और शाही पनीर ये कॉमन मेनू है ये बनेगा ही बनेगा और मेरे हजबिन भी बहुत पसंद करते हैं तो चलिए इसकी रेसिपी देखते हैं ये बहुत यम्मी एंडेली सियासे खाने में चलिए इसकी रेसिपी अब हम देख लेते हैं तो फ्रेंस डाल कि यहां पर मैंने लिया था 500 ग्राम काली उरत कि डाल एक मुठी राजमा और एक मुठी चने के डाल तो टोटल मिलाके डाल हो गया हमारा 500 g तो अब मैं यह काली डाल को दोनू हातों से रवर के अच्छे से वाश कर लूँगी इसमें चिलका भी इसका थोड़ा थोड़ा हट जाएगा और फिर में पेशर कुकर में इसको पुबाल पे बॉइल कर लूँगी यह बिल्कुल हल्वा स्टाइल है पंजाबी डाल मखार फ्रेंड्स अभी हम पेशर कुकर ठंडा हो गया इसका लीड खोल लेते हैं देखिए डाल एकदम गल गया है थोड़ा लाइट का प्रोब्लेम है आज हमारी यह इसलिए थोड़ा अंधेरा अंधेरा लग रहा है मैं देखाने की कोशिश कर रही हूं उठा कि यह देखिए फ्रेंड्स अब मैं एक स्पून के पीछे पार्ट से मैं इसको ऐस थोड़ा सा तोर तोर के डाल को गारा कर लूंगी यह देखिए और तेज आज पे मैंने दो सीटी लगाई और ढीमी आज पे तीन सीटी लगाई मैंने माल मखानी के लिए एक मसालो का मिक्सर करना है टमाटर से एक प्यूरी बनाना है टमाटर लसुन अद्रक और हरी मेची हां मैंने लिया है दो बिक साइज के टमाटर के तुक्रे कर लिया है दो इंच अद्रक का तुक्रा दस बारा लसुन की कलिया दो हरी मेची से आप पानी करना शुरू करते हैं हल्वा स्टाइल रेस्टरिन स्टाइल कुछ भी आप बोलो डाल मखानी की रेसिपी इसके लिए मैंने यहां पे चार मीडियम साइज के प्याज को मिक्सी में पेस्ट कर लिया है और यह जो टमाटा मैंने उबाल लिया था लैसुन अध्रा खरीमिच के स आप यह कराई में मैंने वाइट गरम कर लिया है यह पूरा रेसिपी घी में आप बना सकते हो देसी घी या बटर में लेकिन इतना हेल्थ के लिए अच्छा नहीं यह गी और बटर इसलिए मैं तेल के साथ एट करूंगी बटर यहां मैंने लिया है एक कप ऑईल लगभक य बटर बटर मेल्ड हो गया है अब तरका में हम लेंगे एक वन टीस्पून जीरा एक टेज पत्त को दो टुक्रा कर लिया है एक साबुत लाल मिर्च दो चोटी इलाई ची एक बरी इलाई ची एक टुक्रा दाल चीनी एक टुक्रा जावित्री और दो चार लॉम गैस का फ्ल इसे बहुत अच्छे से हमें भूनना है अब मैं टमाटर का प्यूरी जो बनाया था वो पेस्ट एक करूंगी और बहुत अच्छे से हमें इसे अभी भूनना है अब देखिए मसाला अच्छे से मैंने भून लिया है अब मैं गैस का फ्लेम हमें मीडियम लो में रखना है और अब मैं इसमें एट करूंगी स्वाद अनुसर नमक हमें ध्यान से नमक एट करना है क्योंकि हम डाल उबलने के टाइम भी नमक एट किया था 1 टीस्पून हल्दी पाउडर 1 टीस्पून धनिया पाउडर 1 टीस्पून जीरा पाउडर और 1 टीस्पून कस्मिरी रेट चिली पाउडर और 1 टीस्पून चीनी टेस्ट को बैलेंस करने के लिए बहुत अच्छे से अब इसे मैं भून हूँगी तो फ्रेंज मसाला अच्छे से भून गया है अब मैं इसमें एट करूँगी यह किचन किंग मसाला यह एवरेस्ट का किचन किंग मसाला मैं यूज करती हूँ मेरा बहुत फेवरिट है और हल्वाई स्टाइल जब मेरी बेटी की फंक्षन में हल्वाई ने भी देखा था यही मसाला एट किया था थोड़ा सा पानी एट करूंगी, मसाला ड्राई हो गया थोड़ा सा, इसको अच्छे से भूनना है, अब इसमे एट करूंगी, ये वन टी स्पोन, ये कसूरी मेथी, ये रोस्टेट कसूरी मेथी है, रोस्ट करके मैंने मिक्सी मेश का पाउडर बना लिया, बहुत अच्छे से हमें इसको भोनना है मसाले को मैं एट करूंगी घर के जमाया हुआ फेश मलाई 2 टेबल स्पून यह फेश मलाई हो तो ही आप एट करना ज्यादा पुराना एड नहीं करना है नहीं तो इक में एक स्मेल आएगा और मसाला का टेस्ट खराब हो जाएगा अना हो तो भी प्रॉब्लेम नहीं अमूल की फ्रेश क्रिम भी आप यूज़ कर सकते हो मैं भी यूज़ करूंगी मसाला मेरा अच्छे से देखिए तयार हो गया है अब मैं इस मसालों में डाल को मिलाऊंगी डाल को मिला दिया है आप इसको मसाल के साथ अच्छे से हमें मिक्ष्ट करना है अब मैं ये डाल मखानी को 7-8 मिनी धीमियाज में उबाल लोगी जितना आप उबाल हो गे न इसका सौध उतना ही बर जाता है तो 7-8 मिनिट अभी इसे उबालना है तो फ्रेंज साथ मिनिट मेरा हो गया है बहुत बरिया खुश्बू निकल यह बिल्कुल जैसे रेस्टोरेंट में जाके हम खाते हैं ऐसे बहुत ही पेशन से यह रेसिपी बनाया जाता है धीमे आज में उबाल उबाल के मलाई डाल डाल के तभी इसका असली स्वाद आते हैं तो मैंने कोशिश किया वैसे ही आपके साथ शेयर करने की जैसे रेसिपी मैंने देखा था मेरी बेटी की फंक्षन में हलवाई बनाया था घर में तो अब मैं इसमें एट करूंगी गरम मसाला यह साही गरम मसाला है और ये हातों में क्रश्ट कर लिया है कसूरी मेथी, हराधनिया और अमूल का फ्रेश क्रीम जितना आप क्रीम डालोगे ना फ्रेंड्स उतना ही डल मखानी का स्वाद बरता है अब इसको अच्छे से हमें मिलाना है तो ये हमारा बन के त्यार है बस और दो से तीन मिनिट इसे मैं धीमी आज पर उबाल लूँगी फिर इसको कराई से निकाल के सार्फ करूंगी तो फ्रेंड्स ये हमारा हल्वाइस डाइल डाल मखानी बन के त्यार है उपर से मैंने फ्रेश क्रीम बटर ये खरी मिच और धनिया पत्ते से गार्निच भी कर दिया है ये बहुत ही यम्मी अन टेस्टी होता है खाने में लच्चा पराथा, रुमाली रोटी, तंदूरी रोटी, स्टीम राइस, जीरा राइस के साथ खाके आप इंजॉय कर सकते हो ये बहुत ही यम्मी अन डेलिस्यास एक रेसिपी है अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लेना, लाइक करना, शेयार करना और बिल बटन को प्रेस करना कि मेरी आने वाली वीडियो के रेसिपी आपको आप तक पहुच जाए Thank you